डिरेक्टर रजनीश मिश्रा और पवन सिंग जी हां इनकी कभी इतनी जादा नहीं बनती थी लेकिन वेब सिरीज प्रपंच का डिरेक्शन करने के बाद रजनीश मिश्रा और पवन सिंग में एक अच्छी खासी दोस्ती हो गई है हाल ही में रजनीश मिश्रा ने पवन सिंग पर बड़ी ही बेबाकी से इंटरव्यू दिया वैसे आपको बता दे रजनीश मिश्रा खेसारी लाल यादो और काजल रागवानी प्रशान्त उज्वल जैसे कई ऐसे लोग हैं जिनकी हमेशा से एक अलग ट्यूनिंग नहीं है य लेकिन अब खेसारी लाल यादो के कमफ़र्ट जोन से निकल कर रजनीश मिश्रा पवन सिंग और दिनेश लाल यादो निरहुआ के साथ काम कर रहे हैं और आपको बता दे कि इसी दौरान पवन सिंग आपको बता दे कि वेब सीरीस का डिरेक्शन करते हुए आपको बता दे कि वेब सिरीज प्रपंच का डिरेक्शन करते हुए रजनिश मिश्रा और पवन सिंग में बहुत ही अच्छी दोस्ती हो गई और पवन सिंग के बारे रजनिश मिश्रा ने जो कहा है उसे सुनने के बाद खेसारी के फैंस के तो दिल ही तूट जाएंगे जी हाँ खेसारी लाल यादो के फैंस के दिल इसले तूटेंगे कि कल जो रजनिश मिश्रा खेसारी के कसीदे पड़ते थे तारीफों के आज वो पवन सिंग के कसीदे पड़ रहे है तो आपको पता दे क्या क्या कहा है तो हाल ही में दिये एक इंटरव्यू में पवन सिंग के बारे में रजनिश मिश्रा ने ये कहा है कि भोजपूरी इंडस्ट्री का शूर है पवन सिंग और पवन सिंग के वज़े से भोजपूरी का नाम बहुत आगे जा रहा है आज हमारे बीच एक बहुत अच्छी दोस्ती हो गई है पहले मैं उन्हें बड़ा भाई कहता था लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है हमारे बीच एक बहुत अच्छा रैपो बन चुका है हमें एक दूसरे की तारीफ करते ठकते नहीं है वो इसलिए क्योंकि मुझे पान से छे दिन समझने में लगा कि पवन सिंग एक्चुली में है क्या और अगर आप उन्हें समझ जाएंगे तो उसके बाद आप उनके साथ काम हमेशा करना चाहेंगे आपकी वो फर्स प्रियर्टी बन जाएंगे वहीं पर दूसरी तरफ ये कहा है रजलीश मिश्रा ने कि सोनु न पवन सिंग का बहुत ही बड़ा सौंग आ रहा है तो जितने लोग भी पवन के नेक्स्ट बॉलिवुड का इंतिजार कर रहे हैं वो ये समझ सकते हैं कि अब उनका नया कौन सा गाना आने वाला है और किसके साथ आने वाला है तो यकीन है आपको हमारा इस वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए भोजपुरी जगत की होट और मशालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए